नमस्कार दोस्तों, ये जो प्यारी सी मुस्कान लेके आप इस यूट्यूब चैनल पे आए हैं ना, यही आपकी बात है। तो स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पे। आज की जो रेसिपी है ना, वो हम बनाएंगे डोसा, लेकिन डोसा बनाएंगे मटर paneerdosa. बहुत ही सिंपल वे में बहुत ही हेल्दी डोसा हम बनाएंगे। तो सबसे पहले ना एक पैन में एक छोटा चम्मच तेल आप गरम कर लीजिए, उसमें डालेंगे हम हींग। जब हींग अच्छे से चटक जाए ना, तब इसमें डालेंगे हम मटर। यहाँ लगभग आधी कटोरी मटर लिए गए हैं। मटर के साथ साथ हम इसमें डालेंगे शिमला मिर्ची। आप चाहें तो नॉर्मल जो हरी मिर्ची होती है ना, उसे भी काट के डाल सकते हैं। यहाँ पे मुझे लेस स्पाइसी रखना था तो यहाँ पे मैंने शिमला मिर्ची यूज़ करी है। अब इन दोनों को अच्छे से डालकर सौते कर लेंगे, ठीक है जी। जब एक से दो मिनट तक आप इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे ना, तब इसमें डालेंगे एक दिलचस्प इंग्रेडिएंट। क्या होगा ये? तो डालेंगे हम दो इंच अदरक का टुकड़ा और इसे अच्छे से ना ग्रेट कर लेंगे, ठीक है। अब हमने अदरक डाल दी है, अदरक को भी डाल के ना अच्छे से इसमें फ्राई करेंगे। और इसी के साथ इसमें डालेंगे कुछ मसाले, कुछ सिंपल से मसाले बेसिक जो हमारी रेगुलर किचन में यूज़ होते हैं। डालेंगे इसमें आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच सांभर मसाला और स्वाद के अनुसार नमक। ये सारे मसाले डाल कर ना अच्छे से फ्राई करेंगे और इसमें ना डाल देंगे हम अपना पनीर जो हाथों से अच्छे से क्रम्बल किया गया है, ठीक है जी। तो अच्छे से मिक्स करेंगे और बिल्कुल कम आंच पर ना अच्छे से सौते करेंगे और अच्छा से इसे मिक्स करेंगे और फ्राई कर लीजिएगा। बहुत ही जल्दी ये मिक्सचर बनकर, ये फिलिंग बनकर तैयार हो जाती है। तो लीजिए, हमारी जो फिलिंग है ना वो बनकर बिल्कुल बिल्कुल तैयार है। आप चाहें ना तो इस पर आप धनिया गार्निश कर सकते हैं, आप चीज़ डाल सकते हैं इसमें। मुझे यहाँ पे सिंपल रखना था तो मैंने यहाँ पे इसे सिंपल रखा है, ठीक है जी। तो बड़ी जल्दी हमारी फिलिंग बनकर ना रेडी हो जाती है ये वाली। तो लीजिए, हमारी बिल्कुल रेडी रेडी है। अब क्या करेंगे हम, नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलेंगे। क्योंकि हम डोसा बना रहे हैं तो आप चाहें ना तो बैटर आप घर में रेडी कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने इंस्टेंट बाज़ार वाला जो रेडीमेड बैटर आता है ना, वो यूज़ किया है। तो यहाँ पे एक तवा को क्लीन कर लेंगे, नॉन स्टिक तवा लिया है और इसमें दो चम्मच जो बैटर है वो डालकर अच्छे से गोल गोल जितना पतला हो सके उतना पतला स्प्रेड करेंगे। तो यहाँ पे दिखाए अनुसार कुछ इस तरीके से डोसा बना लेंगे और इस स्टेज में आंच आप कम रखिएगा। हल्का सा डोसा जब सिक जाएगा ना, तब उस पर थोड़ा सा तेल या आप चाहें ना तो बटर आप स्प्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच तेल डाला है।
और आप देखेंगे कि जो आपका जो डोसा होगा ना वो काफ़ी क्रिस्प हो जाएगा इस तेल डालने से। तो आप इस तरीके का, मैंने यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा तेल डाला है क्योंकि ये मेरा पहला ही डोसा था। तो आप देख देखिए आप जो ये हमारा डोसा है ना वो हल्का हल्का क्रिस्पी ब्राउन होता जा रहा है। बहुत तेज़ आंच पे डोसा ना बनाइएगा। और ये देखिए ये मीडियम लो आंच पे है। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो डोसा है ना वो हल्का हल्का सा सिक रहा है, क्रिस्पी ब्राउन हो रहा है और नीचे वाला जो सतह है ना अपने आप छोड़ रहा है। तो थोड़ा सा उठाने पर आपका जो डोसा होगा ना वो आपका तवा आसानी से छोड़ देगा। तो देखिए बड़ा क्रिस्प करारा डोसा हमारा सिक कर बिल्कुल तैयार है। ठीक है, अब आती है इसमें फिलिंग की बारी। तो फिलिंग जो हमने हमारी जो मटर पनीर की जो फिलिंग बनाई थी ना, तो एक बड़ा चम्मच भर कर हम यहाँ पे फिलिंग डालेंगे। और आप इसको और ज़्यादा टेस्ट को एनहेंस करने के लिए पहले आप शेज़वान चटनी लगा सकते हो, आप हरे धनिए की चटनी आप यहाँ पे लगा सकते हैं, बट यहाँ पे मुझे सिंपल रखना था तो इसमें इसको मैंने डायरेक्ट फिल किया है। आप चाहें ना तो इसमें अनियन और गार्लिक का पेस्ट भी डाल सकते हैं अगर आप खाते हैं तो। और यहाँ पे मैंने फिलिंग डालने के बाद आधा चीज़ क्यूब्स जो है वो कद्दूकस करके चीज़ डाली है और इसको अच्छे से हम फोल्ड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी, कितना करारा हमारा डोसा बनकर तैयार हुआ है। आप यकीन मानिए ये इतना टेस्टी है, इतना यमी है, फटाफट इंस्टेंट बनता है और ब्रेकफास्ट के लिए हेल्थ के साथ टेस्ट का बेस्ट कॉम्बिनेशन है। बहुत टेस्टी ही हमारा मटर paneerdosa बनकर बिल्कुल बिल्कुल तैयार है। और यहाँ पे मैंने इसको सर्व किया है नारियल की चटनी और टमाटो केचप के साथ, चूँकि ये मैंने ब्रेकफास्ट में बनाया था। अगर आप इसे डिनर में बनाएंगे ना तो गर्मा गर्म पाइपिंग हॉट सांभर के साथ सर्व कीजिएगा, इसका स्वाद अनबीटेबल होगा। अच्छा।